और ये तस्वीर आपको दिखाते हैं विधायक के भाई की गुंडागर्दी की, जिन्होंने समर्थकों के साथ मिलकर एक बुजुर्ग के पूरे परिवार की जमकर पिटाई की। बुजुर्ग का कसूर सिर्फ इतना था कि उसने भाई से रास्ते से गाड़ी हटाने को कह दिया। पुलिस ने विधायक के भाई के खिलाफ मारपीट का मामला दर्ज किया है।
आप नेता के भाई पर मारपीट का आरोप, कैमरे में कैद हुई तस्वीरें, बुजुर्ग, बच्चे और महिला की पिटाई। देखिए इन तस्वीरों को। सड़क के बीच में अपने समर्थकों के साथ आपके MLA का भाई गुंडागर्दी कर रहा है। न बुजुर्ग की उम्र का लिहाज, न महिला की इज्जत, बस अपने समर्थकों के साथ सड़क पर घूंसे लात से पिटाई जारी है। पिटाई की तस्वीरों को तो आपने देख लिया, अब भाई साहब को भी पहचान लीजिए। नाम राजीव ऋषि, दिल्ली के जनकपुरी से आप विधायक राजेश ऋषि के भाई साहब हैं। दरअसल ये मामला रविवार शाम का है, जब विधायक के घर पर एम सी डी टिकट बंटवारे के चक्कर में समर्थकों का जमावड़ा लगा था, जिससे बाहर खड़ी कई गाड़ियों की वजह से असुविधा पर विधायक के पड़ोसी बुजुर्ग वीरेंद्र तलवार ने घर के नीचे से कार हटाने को कहा, जिसे लेकर विधायक के भाई की कहासुनी हो गई और बात हाथापाई तक पहुंच गई। बीच बचाव करने आई बुजुर्ग की पत्नी और बच्चों को भी नहीं बख्शा।
मैंने इनको बोला आपकी गाड़ी रॉन्ग साइड पे गलत जगह लगी हुई है, आप अपनी गाड़ी को जो है साइड करा लो। ये बोले हम किसी की कोई बात नहीं सुनेंगे। उसके बाद उसका छोटा भाई, उनके दो भतीजे और सतीश यादव जो सब्जी मंडी में प्रधान है, इन पांचों ने मिलकर मुझे मारना पीटना शुरू कर दिया। शोर सुन के मेरी वाइफ, मेरी लड़की, मेरा नाती नीचे उतरा तो इन्होंने छुड़ाने की कोशिश करी तो इन्होंने मेरी वाइफ को भी मारा, मेरी लड़की को भी मारा और मेरे नाती को भी मारा।
विधायक के भाई की इस गुंडागर्दी से नाराज लोगों ने केजरीवाल के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। लोगों का आरोप है कि आप विधायक राजेश ऋषि के भाई साहब की गुंडागर्दी से पूरा मोहल्ला परेशान है।
इतनी बदमाशी फैलाई हुई है कि मोहल्ले में उनका कोई उनके अगेंस्ट बयान भी नहीं दे सकता, इस तरह से उन्होंने दहशत फैलाई हुई है। जब से ये MLA बने हैं इन्होंने वहां के लोगों को जीना हराम किया हुआ है।
वहीं आप विधायक का कहना है कि विरोधियों की साजिश है जिसमें उन्हें बदनाम करने की कोशिश की जा रही है।
कार्यकर्ता लोग कुछ प्रदर्शन कर रहे थे, दो ढाई सौ लोग मेरे दरवाजे पे खूब हंगामा हो रहा था। मुझे फ़ोन आया कि प्रदर्शन हो रहा है, ये तो चलता रहता प्रदर्शन। तो उसी बीच में कुछ BJP के लोग आए, उन्होंने आके इस प्रदर्शन का फ़ायदा उठाने की कोशिश की और गाली गलौज शुरू किया। कुछ महिलाओं के साथ अभद्र व्यवहार भी किया, उन्होंने रिपोर्ट भी की है जाके। तो अगले ने उसको रोका, उसमें और गाली गलौज बढ़ गए और दो दो चार लोग और आ गए। तो उसी में जो हुआ वो हुआ, वो तो आपके सामने है। वो तो।
पूरे मामले को देखते हुए दिल्ली सरकार की महिला आयोग की टीम भी थाने पहुंची, जहां उसने मामले की सच्चाई सामने लाने और कार्रवाई का आश्वासन दिया।
ये बहुत ही ज़्यादा गलत हुआ है और इस तरह की घटनाएं नहीं होनी चाहिए। और इसके लिए अभी मैं अंदर जाके पूछताछ करती हूँ और इसके ऊपर जो भी कानून कार्रवाई बनेगी उसमें मैं आपके साथ हूँ।
मौके पर पहुंची डाबड़ी थाना पुलिस दोनों पक्षों को थाने ले गई, जहां लोगों ने देर रात तक जमकर हंगामा किया। पुलिस ने दोनों पक्षों के बयान दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
फिलहाल पीड़ित पक्ष को मुकदमे का इंतजार है। पीड़ित पक्ष का कहना है कि उनके विधायक के भाई और उनके समर्थक पर एफ I R दर्ज की जाए और जल्द से जल्द कार्रवाई की जाए। हालांकि विधायक का कहना है कि इस पूरी घटना में उनका कोई रोल नहीं है और उन्हें राजनीतिक कारणों से फंसाया जा रहा है। कैमरा पर्सन संजीव के साथ अंकित यादव, दिल्ली, aajtak.